हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद। मैं आपका GS एजुकेटर स्वागत करता हूं wifistudy studios which part of Unacademy. तो अभी आपकी क्लास चल रही थी और क्लास चलते चलते अचानक से रुक गया। मैं भी शॉक्ड हो गया कि आखिर हुआ क्या। दिख रहा हूं मैं? दिख रहा हूं? मेरी आवाज आ रही है आप तक? अब एक काम करो, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है लिंक को कॉपी करके शेयर करो, जहां तक शेयर कर सकते हो, जहां तक मतलब इंडिया में ही करना, बाहर मत जाना। दिख रहा हूं ना? तो अभी आपकी क्लास चल रही थी, क्लास चलते चलते बच्चे अचानक से टेक्निकल मिस्टेक हो गया। टेक्निकल मिस्टेक के कारण बीच में क्लास बंद करना पड़ा। लेकिन क्लास को बिल्कुल छोड़ना नहीं है, जहां हमने छोड़ा वहीं से शुरुआत करना था। कहां से छोड़ा था बताओ, कहां थे हम लोग, कौन से क्वेश्चन देख रहे थे? देखो ये सब क्वेश्चन देख चुके थे, सारा क्वेश्चन देख चुके थे, ये क्वेश्चन नंबर थ्री भी देखा था। तो कहां से हम लोग बताओ जरा, किस क्वेश्चन पे थे, याद है किसी को? दिख रहा है? दिख रहा हूं मैं? दिख रहा हूं, दिख रहा हूं, दिखाओ ना, थंब दिखाओ ना सर, बिल्कुल दिख रहा हूं, कम से कम ये तो कह दो। देखो ये सब हो चुका था ना, ये भी कर चुके थे, ये भी देख चुके थे। क्वेश्चन नंबर आठ भी हो चुका था, क्वेश्चन नंबर नौ भी हो चुका था, मनरेगा भी पढ़ा चुके थे आपको। हाँ, ये होना था कि किस प्रकार का सूर्य ग्रहण रिंग ऑफ फायर होता है। अब यहीं पे जब रिंग ऑफ फायर में बताया, वैसे ही रिंग ऑफ फायर हो गया, वैसे ही रिंग ऑफ फायर हो गया। नहीं, जैसे मैंने आपको बताया कि सूर्य ग्रहण रिंग ऑफ फायर, वैसे ही आपकी क्लास फायर हो गई। तो देखते हैं बच्चे कि किस प्रकार का सूर्य ग्रहण रिंग ऑफ फायर होता है। एनुअल एनुअलर सोलर एक्लिप्स, कुंडलाकार सूर्य ग्रहण, इस आकार का सूर्य ग्रहण हमेशा रिंग ऑफ फायर होगा, जो आप इमेज में भी देख सकते हो। जब चंद्रमा, पृथ्वी और सूर्य सूर्य ग्रहण के बीच सीधे गुजरता है तब ऐसा होता है। नतीजतन चंद्रमा हमेशा पूरे सूर्य को तो ढक नहीं सकता है, क्योंकि सूर्य की अगर मैं बात करूं ये पूरा कवर तो करेगा नहीं, तो सूर्य के प्रकाश की चमकीली अंगूठी की तरह कुंडलाकार सूर्य ग्रहण बनाता है, जिसे रिंग ऑफ फायर कहते हैं। क्या कहते हैं? रिंग ऑफ फायर कहते हैं। आप इमेज देख सकते हो, ये देखो, ये देख रहे हो, बिल्कुल अंगूठी की तरह। अंगूठी से कई लोगों को ध्यान में ये आया होगा, अंगूठे मतलब समझ रहे हो ना, इंगेजमेंट वाली अंगूठे मत समझना, ये रिंग ऑफ फायर है। ये देख रहे हो, ये रिंग ऑफ फायर है। अब जरा बताओ, सूर्य ग्रहण के समय जो भाग दिखता है सूर्य का, उसे हम क्या कहते हैं? सूर्य ग्रहण के समय जो सूर्य का भाग दिखता है उसे क्या कहते हैं? कोरोना। उसे क्या कहेंगे? कोरोना कहेंगे। जरा बताना कमेंट बॉक्स में जल्दी, उसे क्या कहेंगे? कोरोना या किरीट? कोरोना या किरीट, जल्दी, कोरोना या किरीट क्या कहेंगे? कोरोना कहेंगे या किरीट कहेंगे?
कोरोना या किरीट? कोरोना और किरीट दोनों कहेंगे। सवाल नंबर बारह, चलिए, हु डिस्कवर्ड हैवी वाटर? भारी जल की खोज किसने की? भारी जल की खोज किसने की? जल्दी, हु डिस्कवर्ड हैवी वाटर? भारी जल की खोज किसके द्वारा की गई? तो भारी जल की खोज की बात करें, आपको याद होगा भारी जल की खोज किसने किया? हेराल्ड सी यूरे ने। जब को आपको याद है Sorensen, Lauritz Sorensen, HPL Sorensen ने पीएच वैल्यू की खोज, पीएच वैल्यू की खोज। और हेनरी बैकुरेल की बात करें, radio activity, radio activity, radio सक्रियता, रेडियो सक्रियता। यूरे एंड वासबोन दो व्यक्ति हैं जिन्होंने भारी जल की खोज की, D2O deuterium oxide, D2O deuterium oxide की खोज की। तो अब जो ऑप्शन नंबर वन देख रहे थे आप, क्लेप्रोथ ने क्या किया? पिच ब्लेंड, याद है? यूरेनियम का अयस्क पिच ब्लेंड की खोज मार्टिन हेनरिक कैल्प्रोथ ने 1789 में किया। जबकि यूरेनियम धातु को अलग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? यूजिन मेल्चियर पेलिगोट। और अठारह सौ छियानवे में हेनरी बैकुरेल ने रेडियोधर्मी गुणों की खोज की थी, खोज की थी। क्लियर है? आ रही बात समझ में? आगे देखो, भारी जल का आविष्कार 1932 में यूरे और वासबोन ने किया। यूरे को 1934 में भारी हाइड्रोजन और भारी जल की खोज के लिए केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट सवाल की बात करें, सवाल नंबर तेरह, जल्दी। Which of the following is not correct about the speed of light? प्रकाश की गति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? जल्दी। मैं दिख रहा हूं क्या? बिल्कुल दिख रहे हो हरिओम यादव जी। प्रकाश की गति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो आपको बताना पड़ेगा कौन सा सही नहीं। देखो, प्रकाश की गति को सबसे पहले रोमर मापा था, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। प्रकाश की गति वैक्यूम में निर्वात में सबसे अधिक होगा, क्यों? इसे मीडियम की आवश्यकता नहीं है, माध्यम की आवश्यकता नहीं है। अब अगर मैं सी की बात करूं, केवल तरंग के रूप में दिखता है क्या? नहीं। तरंग के रूप में दिखता है क्या? नहीं। विद्युत बल्ब एक प्रकार का लुमिनस बॉडी है, बिल्कुल सही है। तो क्या होगा? Option number C is correct, option number C is correct. तो क्या सही होगा बच्चे? प्रकाश दोनों तरफ से दिखेंगे, तरंग के रूप में और कण के रूप में। अब देखना कभी भी जो हल्की सी जहीं कहीं से भी लाइट आ रही है ना, वहां हल्के हल्के डस्ट पार्टिकल्स दिखेंगे, डस्ट पार्टिकल्स दिखेंगे। That means ये आप देख सकते हो कि एक Light has a dual nature, प्रकाश में दोहरी प्रकृति होती है, तरंग की तरह भी काम करेगा ये वाले पार्ट पे और कण की तरह भी काम करेगा ये वाले पार्ट पे। क्लियर है बच्चे, आ रही बात समझ में? हम दिखाना सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। सवाल नंबर चौदह, बिल्कुल आसान सवाल, बिल्कुल आसान सवाल, हलवा वाला सवाल, ठीक है, जल्दी। हाँ अनुभव जी, अच्छे क्वेश्चंस को ना अभी मैंने कहा है रेलवे से, वो मुझे पार्सल करेंगे अच्छे क्वेश्चंस, वो बिल्कुल पैकेट वैकेट में ना बंद करके लाएगा ताकि वो उसे कोरोना ना हो जाए। बेटा अच्छे सवाल अगर आपको बहुत ज्यादा शौक है ना तो यूपीएससी का फॉर्म भरो और आराम से तैयारी करो अच्छे क्वेश्चंस के लिए। मुझे पता है कि आप टॉप करने वाले हैं इस ग्रुप में, पेशेंस रखा करो बच्चे। कौन सा देश सार्क का सदस्य है? मालदीव सार्क का सदस्य होगा। हम हम यही फंसते हैं एम में, मलेशिया, मॉरिशस, मालदीव, म्यांमार, तो क्या होगा? कितने? एमबीबीएस में यही फंस जाते हैं, मालदीव, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, सात देश हैं। कौन से? सात देश हैं जो सार्क के सदस्य हैं। लास्ट में कौन बने हैं? अभी सार्क है। आठवां देश कौन बना है? अफगानिस्तान। आठवां बना है अफगानिस्तान, यानी कुल मिलाकर आठ सदस्य। दो हज़ार सात आठ में, दो हज़ार सात आठ में अफगानिस्तान जुड़ता है, तब आठ सदस्य है, अदरवाइज सात सदस्य थे। याद रहेगा, जब अफगानिस्तान को ऐड नहीं किया गया था तो कुल सदस्यों की संख्या सात है, अदरवाइज ये सदस्यों की संख्या आठ होंगी। कितनी होंगी? आठ होंगी। ठीक है, आगे। तो सार्क के सात संस्थापक सदस्य थे बच्चे, सार्क के सात संस्थापक सदस्य हैं बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, अफगानिस्तान 2007 में शामिल हुआ है। कुल मिलाकर कितने? आठ हैं। कुल मिलाकर आठ हैं। उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना की गई, कहां? बांग्लादेश में, ढाका में। मुख्यालय काठमांडू। मुख्यालय कहां है इसका? काठमांडू है। ठीक है, आगे देखो सवाल नंबर पंद्रह, जल्दी। चंदन जी 2005 नहीं 2007, सुधार लो। कौन सा तत्व संक्रमण धातुओं से संबंधित नहीं है? कौन सा शामिल नहीं है? बिस्मथ। जबकि जिरकोनियम, जिंक, क्रोमियम सब ये <coughs> ट्रांजिशन मेटल्स होगा।
सब ये ट्रांजिशन मेटल होगा, बिस्मथ ट्रांजिशन मेटल नहीं है, ठीक है, बिस्मथ ये ट्रांजिशन मेटल नहीं है, जबकि जिरकोनियम, कॉपर, जिंक सब ट्रांजिशन मेटल है, जबकि बिस्मथ क्या है, ये नॉन मेटल है। बिस्मथ क्या है, ये नॉन मेटल है, बिल्कुल याद रखना, बिस्मथ क्या है, नॉन मेटल है, ठीक है। सवाल नंबर 16, जल्दी, which of the following is correct about the human bone, निम्नलिखित में से कौन सा मानव हड्डी के बारे में सही है, कौन सा मानव हड्डी के बारे में सही है, जल्दी। मानव हड्डी के बारे में क्या सही है, कोई सही नहीं है, क्यों? देखो कान में 5 हड्डियां होती हैं, गलत, कान में 6 होंगी, इंकस, मैलस, स्टेपिज, 6 हड्डियां होंगी। मांसपेशियां और हड्डियां लिगामेंट से जुड़ती हैं, देखो मांसपेशी और हड्डी टेंडन से जुड़ेगा, बोन्स बोन्स लिगामेंट से जुड़ेगा, ये आपके सामने है, ये आपके सामने। तो मांसपेशी, मसल्स, बोन्स टेंडन से जुड़ता है, ये भी गलत। बोन्स बोन्स लिगामेंट से जुड़ेगा, ये भी गलत। Option number 1, option number 2 is correct. Option number 1, option number 2 is correct. अरे बात समझ में, दोनों आपस में इंटरचेंज करना है, दोनों आपस में इंटरचेंज करना है। कान में 6 हड्डी होंगी, तीनों गलत हैं, तीनों गलत हैं, ठीक है। तो मांसपेशी और हड्डियां एक साथ टेंडन से जुड़े होते हैं, याद रखो ना, MBT, MBT, muscles bones tendon और बोन्स बोन्स लिगामेंट। कान में 6 हड्डी होंगी, सबसे छोटी स्टेपिज, सबसे छोटी हड्डी स्टेपिज, ठीक है। सवाल नंबर 17, जल्दी। सूरज कुछ टेक्निकल ग्लिच हो गया था बच्चे। भारतीय हाथी निम्नलिखित में से किस राज्य का राजकीय पशु है? तो भारतीय हाथी की बात करें, किस राज्य का राजकीय पशु होगा? झारखंड। किसका होगा? झारखंड का। किसका? झारखंड का, ठीक है। देखो मध्य प्रदेश का बारहसिंगा, उत्तर प्रदेश का बारहसिंगा, ये साइंटिफिक नेम हो गए, ये साइंटिफिक नेम है।
रुकवस डुवसैली, ये साइंटिफिक नेम। नेक्स्ट की बात करें, झारखंड का इंडियन एलिफेंट, भारतीय हाथी, अगर मैं बात करूं साइंटिफिक नेम की तो एलिफस मैक्सिमस इंडिकस। और तमिलनाडु का नीलगिरी तहर, अगर मैं बात करूं साइंटिफिक नेम का तो नीलगिरी ट्रेगस हाइलोक्रेस, ये साइंटिफिक नेम इधर आपके सामने है। ठीक है, सवाल नंबर अठारह, जल्दी जल्दी जल्दी। ओलंपिक खेलों के प्रतीक में दो रंग नीले और काले हैं, अन्य तीन रंगों के रंग क्या होंगे? अन्य तीन रंगों के रंग क्या हैं? तो आपको याद है कि ओलंपिक खेलों में पांच रंग होते हैं। कितने? पांच रंग होंगे, तो क्या होगा? तीन और green, yellow, red. Sachin ji मैंने करा दिया, आप नहीं आए थे, आप गायब थे, देख लेना video. Green, yellow, red, total पांच है, टोटल पांच। प्रत्येक पांच एक दूसरे से लिपटे रंगों से बना है। प्रत्येक अलग रंग जो दुनिया के पांच महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करता है या ओलंपिक ध्वज के केंद्र में रखा गया है। तो आप देख सकते हो नीला रंग यूरोप को डेडिकेट करेगा, पीला रंग एशिया को डेडिकेट करेगा, ब्लैक अफ्रीका को डेडिकेट करेगा, लाल अमेरिका को डेडिकेट करेगा और ये ओसेनिया को करेगा। बिल्कुल याद रखने का तरीका। शादी ब्याह होता है, क्या लगाते हो? अरे सर हल्दी लगाते हैं, एशिया में है हम, हल्दी लगा लिया। आज ब्लू है पानी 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 पानी, अफ्रीका पानी, सॉरी यूरोप नीला, बिल्कुल पानी की तरह। अफ्रीका के लोग काला होते हैं बिल्कुल, और भाई अमेरिका के लोग तो लाल होते ही हैं, खाने पीने वाले मस्त एकदम लाल। और एक बचा ओसेनिया, ऑस्ट्रेलिया, यानी कितने? पांच। कितने बच्चे? पांच। कितने? पांच। क्लियर है? क्लियर है? आप बात समझ में आ रहा है? बात समझ में आ गया? चलो आगे देखो, सवाल नंबर उन्नीस, which of the following is not correct? निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? जल्दी। Which of the following is not correct? प्राकृतिक रंग कौन होते हैं? प्राकृतिक रंग आरजीबी, रेड ग्रीन ब्लू। ठीक है, जल्दी। तो कौन सही नहीं है बच्चे? देखो, विकिलीक्स के संस्थापक जूलियन असांज हैं, टेलीग्राम पावेल दुरोव, बहुत हल्ला करते हो Telegram Telegram, Pavel Durov, WhatsApp Brian Acton और इंस्टाग्राम ट्विटर द्वारा विकसित किया गया, गलत, एफबी द्वारा। इंस्टाग्राम किसका बच्चा है? एफबी का बच्चा इंस्टाग्राम है, एफबी का बच्चा इंस्टाग्राम है। ऑप्शन नंबर फोर is सही नहीं है। ठीक है, तो व्हाट्सएप का मुख्यालय 2009 में व्हाट्सएप देखने को मिला, मेनलो पार्क कैलिफोर्निया, संयुक्त राज्य अमेरिका। अधिग्रहण 19 फरवरी 2014, संस्थापक जन कॉम ब्रायन एक्टन व्हाट्सएप है। इंस्टाग्राम की बात करें, इंस्टाग्राम फेसबुक द्वारा विकसित किया गया था। कब लॉन्च किया गया? 6 अक्टूबर 2010 को। केविन यॉर्क सिस्ट्रॉम इसके फाउंडर हैं। सवाल नंबर 20, बिल्कुल आसान सवाल, कैसी बातें करते हो, बिल्कुल आसान सवाल, बच्चों वाली सवाल। कंदरिया महादेव कितनी बार बताया, अब मैं ये नहीं बताऊंगा कहां है, ये बताओ कंदरिया महादेव किसने बनवाया, किस वंश ने बनाया, किस वंश ने बनवाया, कितनी बार बताया गया। कंदरिया महादेव किस वंश ने बनाया, जल्दी, किस वंश ने बनाया? तो ये मध्य प्रदेश में है कंदरिया महादेव खजुराहो। किस वंश ने बनाया? चंदेल ने। चलो मैं बता दे रहा हूं, चंदेल ने। आप बताओ चंदेल शासक कौन था, कौन से चंदेल शासक ने बनाया, जल्दी, कौन से चंदेल शासक ने बनाया, जल्दी, कौन से चंदेल शासक ने बनाया, किस चंदेल शासक ने इसके निर्माण किया, जल्दी। सवाल नंबर 21, प्रथम विश्व युद्ध में किसका उपयोग रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था? बहुत आसान सवाल, बहुत इजी, बहुत इजी सवाल, कई बार पढ़ चुके होंगे। फर्स्ट वर्ल्ड वार की बात करें, 1914 से 18 में हुआ था, 4 साल तक चला था। तो किसका यूज किया गया था, किसका यूज किया गया था? तो यूज किया गया था मस्टर्ड गैस का। किसका? मस्टर्ड गैस का। नानुक तो फाउंडर था विमल शाह, बहुत बढ़िया स्वीटी जी, विमल शाह। नानुक तो फाउंडर था, नानुक उसका फाउंडर था, बिल्कुल याद रखना। नानुक क्या था? फाउंडर था, ठीक है। तो मस्टर्ड गैस यूज किया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। क्या यूज किया गया था? मस्टर्ड गैस यूज किया गया था। कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे हार्मफुल गैस, सबसे हार्मफुल, नुकसानदेह। आगे देखो, तो मस्टर्ड गैस एक रासायनिक यौगिक है जिसे प्रथम विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में इस्तेमाल किया गया था। इसका केमिकल नेम क्या होगा ये देख सकते हो आप, केमिकल नेम देख सकते हो क्या होगा, dichloro diethyl sulphide, dichloro diethyl sulphide, फिर से याद रख लो, डाइक्लोरो डिथाइल सल्फाइड किसका? मस्टर्ड गैस का रासायनिक नाम है, मस्टर्ड गैस का रासायनिक नाम है, ठीक है, जिसे सल्फर मस्टर्ड भी कहते हैं। केमिकल फॉर्मूला क्या होगा? C four H ten C L two S, एक पॉइजनियस गैस है, जहरीली गैस है, पॉइजनियस गैस है, जहरीली गैस है, ठीक है। सवाल सवाल नंबर 22 कहता है कृत्रिम श्वास शोधक रासायनिक पदार्थ जिसे डैश को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाता है। सवाल नंबर 22, जल्दी।
जल्दी जल्दी। सर ये क्या है? चूहा मारने वाली दवा है, जिंक फॉस्फाइड। चूहा मारने वाली दवा जो है वो जरा बताओ क्या होता है। चूहा मारने वाली दवा वही है कि ये खाता है जब, तब ये सांस नहीं ले पाता है, ये सांस नहीं ले पाता है बिल्कुल, सांस लेने के लिए ना पागल होता है ये। क्या होगा? चूहा। किसे कंट्रोल करते हैं? माउस को, चूहा को। ये माउस मत समझना, माउस चूहा, चूहा, ठीक है। तो जिसको हम जिंक फॉस्फाइड या पोटेशियम साइनाइड कहते हैं, पोटेशियम साइनाइड केसीएन या जिंक फॉस्फाइड ZN3P2 चूहा को मारने के लिए एक जहरीले रसायन के रूप में उपयोग करते हैं, याद रखना ये, ठीक है। कि क्या यूज करते हैं बच्चे, चाहे पोटेशियम साइनाइड दे ऑप्शन या जिंक फॉस्फाइड, गलती मत करना, दोनों समान है, दोनों एक समान है। सवाल नंबर 23, भारत में सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? जल्दी। भारत में सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? मोहम्मद बिन कासिम। अब समझना, मोहम्मद बिन कासिम अभी के पाकिस्तान क्षेत्र में लगाता है, ये पाकिस्तान क्षेत्र में लगाता है। अगर यह ऑप्शन नहीं है और अगर कुतुबुद्दीन ऐबक ऑप्शन है, कुतुबुद्दीन ऐबक ऑप्शन है, तो कुतुबुद्दीन ऐबक इज राइट. क्यों? क्योंकि पूरी तरह से भारत में कुतुबुद्दीन ऐबक लगाता है। मेरी बात समझना, भारत में पहले जजिया कर किसने लगाया? मोहम्मद बिन कासिम, बिल्कुल सही। 712 ईस्वी में आक्रमण करता है ये। अगर ये मोहम्मद बिन कासिम भी ऑप्शन में है और कुतुबुद्दीन ऐबक भी ऑप्शन में है, तब क्या होगा? पहली बार कह रहा है तो मोहम्मद बिन कासिम, लेकिन पूरी तरह से कुतुबुद्दीन ऐबक ने लगाया था। फिरोज शाह तुगलक पहली बार ब्राह्मण पर लगाता है, पहली बार ब्राह्मण पर लगाता है। औरंगजेब भी लगाता है जब अकबर हटाता है, अकबर हटाता है। क्लियर है? मेरी बात समझ में आ गया मैंने क्या कहा? मेरी बात समझ गए मैंने क्या कहा? जरा समझ गए तो थम दिखा देना कि सर बिल्कुल जो आपने कहा कुतुबुद्दीन ऐबक और मोहम्मद बिन कासिम में डिफरेंसेस समझ गए तो जरा थम दिखा देना। क्यों? क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम ने सबसे पहले भारत में सिंध प्रांत के देवल में लगाया। सिंध प्रांत कहां? आज पाकिस्तान में है, पाकिस्तान में है। अगर केवल भारत होगा कि भारत में पहली बार किसने, तब कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने लगाया, बिल्कुल याद रखना, कुतुबुद्दीन ऐबक ने लगाया, बिल्कुल याद रखना, ठीक है, ठीक ना। इसके बाद फिरोज शाह तुगलक दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने जजिया कर लगाया ब्राह्मण पर, ब्राह्मण पर।
ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला पहला सुल्तान और कश्मीर में सर्वप्रथम जजिया कर लगाने वाला सिकंदर शाह, यह भी याद रखना। कश्मीर के बारे में पूछेगा तो, कश्मीर के बारे में पूछेगा तो सिकंदर शाह, ठीक है। अब समझ में आ गया? चलो सवाल नंबर 24, बोडो कहां की भाषा है? जल्दी। बोडो भाषा निम्नलिखित में से किस राज्य में बोली जाती है? बोडो भाषा कहां? असम। देखो एक चीज समझना, जब संविधान लागू हुआ था 14 भाषा था, वर्तमान समय 8 जोड़ो तो बोडो भी जोड़ा गया। बोडो बोर्ड मास, बोर्ड मास, तो बोडो, असम, डोगरी, जम्मू कश्मीर, मैथिली, बिहार, संथाली, झारखंड, 4 भाषा। फिर जोड़ा गया नमक, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, फिर जोड़ा गया सिंधा यानी सिंधी। तो बाद में 8 भाषा जोड़ा गया जो असम का लैंग्वेज है, ये असम का लैंग्वेज है, ठीक है। सवाल नंबर 25, which is the heaviest internal organ in the human body? मानव शरीर में सबसे भारी आंतरिक अंग क्या है? <clears throat> जल्दी। मानव शरीर में सबसे आंतरिक, सबसे भारी आंतरिक अंग की बात करेंगे, जो सबसे बड़ा ग्लैंड है, जो लार्जेस्ट ग्लैंड है ना, जो लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी का, वही हैवीएस्ट इंटरनल ऑर्गन है, वही भारी है, वही भारी है, बिल्कुल याद रखना, वही भारी है। क्या होगा? लीवर होगा, यकृत होगा। Pancreas second largest, second largest, second largest. Pancreas को मिक्स ग्लैंड बोलते हैं, क्यों? इससे एंजाइम भी निकलेगा और हार्मोन भी निकलेगा, इंसुलिन। <clears throat> अरे बात समझ में? तो क्या होगा? Liver is correct, liver is correct, यानी the largest internal organ is the liver. सबसे बड़ा आंतरिक अंग यकृत है, जो 1.6 किलोग्राम पाउंड की बात करें 3.5 पाउंड के औसत के साथ सबसे भारी अंग भी है। मजा आ गया? सोचो, हम जानते थे सबसे बड़ा ग्लैंड, लेकिन सबसे भारी अंग भी है, सबसे भारी अंग भी है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल नंबर 26, जल्दी।
बेटा जिनको इजी लगता है, मुझे पता है यू आर सो टैलेंटेड, लेकिन बेटा आपको ntpc एग्जाम देना है ना, यूपीएससी नहीं देना। अगर आपको बहुत आसान लग रहा है तो यूपीएससी भरो ना मेरे लाल, 2021 में फिर से यूपीएससी आएगा। है हिम्मत तो निकलो आगे। कहने का मतलब है अगर है आप में दम, लगाओ ना जलवा, निकालो। मैं तो चाहता हूं कि जिनको आसान लगता है बिल्कुल आप यूपीएससी की ओर टारगेट कर सकते हो। तो ट्रांजिस्टर बनाने के लिए आपसे अक्सर उपयोग की जाने वाले दो तत्व हैं, सिलिकॉन और जर्मेनियम। ये क्या है? ये सेमीकंडक्टर है, ये सेमीकंडक्टर है, सेमीकंडक्टर है सिलिकॉन और जर्मेनियम। सिलिकॉन की बात करें, ये बेंगलुरु सिलिकॉन सिटी कहते हैं इसे, है ना। आगे देखो सवाल नंबर 27, जल्दी। Which is considered as the oldest civilization of the world। चलो, विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता के रूप में किसे मानते हैं? जल्दी। सबसे पुरानी सभ्यता की बात करें, मेसोपोटामिया की सभ्यता। विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता मेसोपोटामिया की सभ्यता, इसको बोलते हैं मेसोपोटामिया की सभ्यता, बिल्कुल याद रखना। क्या बोलते हैं? मेसोपोटामिया की सभ्यता सबसे पुरानी। सबसे लास्ट में क्या होगा ये पीरियड, मेसोपोटामिया की सभ्यता, इसके बाद मिस्र की सभ्यता, फिर हड़प्पा की सभ्यता, फिर चीन की सभ्यता। ये सीक्वेंस आपके सामने है। बेटा एक चीज समझना, आप ntpc के लिए जा रहे हो तो जहां पर सुई का काम होगा वहां तलवार लेके थोड़े जाओगे कि तलवार लेके जाओगे? नहीं सर मैं तलवार लेके जाऊंगा। तो जो ntpc का लेवल है वही लेवल का सवाल तो करोगे, कुछ और लेवल के सवाल करोगे? सवाल नंबर 28, जल्दी इसी में टॉप करो ना, 40 में 40 लेके आओ तब तो तारीफ है। इसमें भी गलती करेंगे 4-5, जल्दी। तो खाद्य पदार्थों के संरक्षण में निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो क्या होगा ये? Sodium benzoate. खाद्य पदार्थ के संरक्षण करने के लिए हम उस पदार्थ में मिलाते हैं वो सोडियम बेंजोइट होता है, सोडियम बेंजोइट। अब जरा बताओ साइट्रिक एसिड किसमें पाया जाता है? किसमें पाया जाता है? जल्दी, किसमें पाया जाता है? साइट्रिक एसिड किसमें पाया जाता है भाई? जरा बताओ जल्दी।
सोडियम बेंजोएट का केमिकल फॉर्मूला की बात करें C seven H five N A O two, ये सोडियम बेंजोएट का केमिकल फॉर्मूला है जिसे हम फूड प्रिजर्वेटिव के रूप में, खाद्य संरक्षक के रूप में व्यापक रूप से यूज करते हैं, प्रयोग करते हैं, उपयोग करते हैं। ठीक है, सवाल नंबर उनतीस, जल्दी। सिरका, क्या बात है, लेमन, सिरका, नींबू, कुछ भी बोल दो देखा जाएगा। खट्टे फल में कह दो ना सीधे, खट्टे फल में पाया जाता है ये, खट्टे फल में। दूध को कुछ समय के लिए खुले में रखने से खट्टा हो जाता है, क्यों? क्योंकि लैक्टिक एसिड होगा। कार्बोनिक एसिड, जितने भी पेय पदार्थ है, soda water, soda drink water में भैया साइट्रिक एसिड होगा खट्टे फल में, साइट्रिक एसिड खट्टे फल में। मैंने पूछा एसिटिक एसिड, ये सिरका में होगा, विनेगर में, ये सिरका में होगा, विनेगर में होगा, बिल्कुल याद रखना, उल्टा मत बोलो। साइट्रिक एसिड खट्टे फल में, एसिटिक एसिड विनेगर में, सिरका में। लैक्टिक एसिड की बात करें, एक और एग्जांपल बनता है कि हमारा बॉडी बहुत ज्यादा दर्द करता है जब लैक्टिक एसिड स्टोर हो जाता है, एक जगह पे जमा हो जाता है, जमा हो जाता है लैक्टिक एसिड। ठीक है, तो लैक्टिक एसिड है जो दूध को खट्टा बनाता है, दही में पाया जाता है। दूध में लैक्टिक एसिड या लैक्टेड की उपस्थिति लैक्टोज के किण्वन के कारण होगा, जो मुख्य रूप से लैक्टिक बैक्टीरिया के कारण देखने को मिलता है। ठीक है, आगे देखो सवाल नंबर तीस, the first law officer of the government of India is the, Bharat सरकार का पहला विधि अधिकारी, जल्दी क्या होगा? The first law officer of government of India, Bharat सरकार का पहला विधि अधिकारी भारत के महान्यायवादी हैं। कौन है? Attorney general of India. क्यों? क्योंकि भारत सरकार की तरफ से इनको भारत के किसी भी किसी भी कोर्ट में सरकार का पक्ष रखना, सरकार का पक्ष रखने में स्वतंत्र हैं, आर्टिकल नंबर 76। इनकी सैलरी, इनका टेन्योर राष्ट्रपति पर निर्भर करेगा, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा। जबकि कैग की बात करें आर्टिकल नंबर 148, अभी जीसी मुर्मू साहब कैग हैं, कैग हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अगर राज्य सरकार की बात करते तब होता है advocate general of India, advocate general of India, general of India. K K Venugopal कौन है बच्चे अभी? के के वेणुगोपाल भारत के महान्यायवादी हैं और भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जी सी मुर्मू जो जम्मू कश्मीर के एलजी थे। ठीक है, सवाल नंबर इकतीस, जल्दी। नीरज वैद्या, सोमा राय वर्मन ना कैग नहीं, वो क्या है? सीजीए है बच्चे, सीजीए, सीजीए क्या है वो? सीजीए। पंचतंत्र किसके दौरान लिखा गया था? तो ये गुप्त काल के दौरान किसके द्वारा? विष्णु शर्मा के द्वारा, विष्णु शर्मा के द्वारा, विष्णु शर्मा के द्वारा। विश्व में सबसे ज्यादा बार ट्रांसलेट करे जाने वाली पुस्तक है पंचतंत्र, सबसे ज्यादा बार ट्रांसलेट करे जाने वाली पुस्तक है, गुप्त पीरियड में लिखा गया है। ठीक है, सवाल नंबर बत्तीस, which compressor is usually used in AC? कौन सा एसी में किस प्रकार का कंप्रेसर यूज किया जाता है? सवाल नंबर बत्तीस, जल्दी। एसी में जो कंप्रेसर यूज करते हैं उसे रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर कहते हैं, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे? रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर कहते हैं। तो एयर कंडीशनिंग की क्षमता पूरी तरह से कंप्रेसर की क्षमता पर निर्भर करती है। किस पर? कंप्रेसर की क्षमता पर निर्भर करती है। कंप्रेसर एक यांत्रिक उपकरण है जो इसकी आयतन को कम करके गैस के दबाव को बढ़ाता है। आप देख सकते हो, गैस के दबाव को बढ़ाता है। सवाल नंबर तैंतीस, जल्दी। दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री, बहुत आसान सवाल, बहुत आसान। पहली महिला मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो सुषमा स्वराज जी पहली महिला मुख्यमंत्री है। कौन है? सुषमा स्वराज जी। लेकिन ज्यादा दिनों तक रहने वाली शीला दीक्षित है। अभी अब अरविंद केजरीवाल हैं वर्तमान में, जो इनका तीसरा टर्म है, जो इनका तीसरा टर्म है, याद रखना। कौन सा तीसरा टर्म? दिल्ली की बात करें, सत्तर विधानसभा, सात लोकसभा, तीन राज्यसभा, तीन राज्यसभा, ग्यारह डिस्ट्रिक्ट, ग्यारह डिस्ट्रिक्ट है दिल्ली की। ठीक है, क्लियर है? चलो आगे देखो, सवाल नंबर चौंतीस, जल्दी। अब यहां से कुछ करंट देखते हैं, अब यहां से कुछ करंट्स के, क्योंकि आपके रेलवे में पांच से छह क्वेश्चन करंट के रहेंगे, पांच से छह क्वेश्चन कम से कम करंट्स के रहेंगे, बिल्कुल याद रखना।
तो Beidou navigation satellite system BDS का अंतिम उपग्रह हाल ही में लॉन्च किया गया था। बीडीएस किस देश का है? तो बीडीएस कहां का? चाइना का। बीडीएस किस देश का है? चाइना का। ठीक है, अनिल बैजल गवर्नर, बिल्कुल मान लिया बच्चे। ओम प्रकाश इंदालिया बहुत दिन के बाद भैया कहां था, कहां थे बच्चे? तो चीन ने अपने बेइडो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम के अंतिम सैटेलाइट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है, जो कि अमेरिका की ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम के लिए एक प्रमुख अंतरिक्ष शक्ति बनने के लिए प्रतिद्वंदी है। उपग्रह को सिचुआन प्रांत के जिचांग उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से प्रक्षेपित किया गया था। याद रखना, it's a very very important. सवाल नंबर 35, उस भारतीय राज्य का नाम बताइए जिसने राज्य में एमएसएमई क्षेत्र का समर्थन करने के लिए रिस्टार्ट कार्यक्रम शुरू किया है। बच्चे कल 9 बजे सुबह wifistudy मेन चैनल पे यही 40 का दम होगा, बिल्कुल याद रखना, 9 बजे सुबह, जल्दी। तो क्या होगा? आंध्र प्रदेश सरकार ने एमएसएमई क्षेत्र का समर्थन करने के लिए रिस्टार्ट कार्यक्रम शुरू किया है, रिस्टार्ट कार्यक्रम शुरू किया है। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने राज्य में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम क्षेत्र को समर्थन और बढ़ावा देने के लिए 1110 करोड़ रुपया का नया कार्यक्रम शुरू किया है। बिल्कुल याद रखना, नया कार्यक्रम शुरू किया है। ठीक है, आगे देखो सवाल नंबर 36, find the ministry which has launched Yukti 2.0 platform. उस मंत्रालय का पता लगाएं जिसने युक्ति 2.0 प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। Ministry of human resource development, ministry of health and family affairs, ministry of social justice and empowerment, ministry of housing and urban affairs. सवाल नंबर 36 क्या होगा? तो ministry of human resource development, ये नाम चेंज हो गया, अब एजुकेशन डिपार्टमेंट ऐसा ही कुछ नाम रखा गया है क्योंकि नाम चेंज हो गया। पोखरियाल निशंक साहब हैं इसके मंत्रालय, रमेश पोखरियाल निशंक, जिनका संसदीय क्षेत्र हरिद्वार है, संसदीय क्षेत्र हरिद्वार है। ठीक है बच्चे, क्लास तुरंत शुरू हुआ था 6:30 बजे, ठीक ना। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने युक्ति 2.0 लॉन्च किया ताकि वर्चुअल लेवल पे जैसे आप और हम पढ़ रहे हैं उच्च शिक्षा के संस्थानों की शुरुआत किया जा सके, एक अच्छा मंच प्रोवाइड हो सके। सवाल नंबर 37, जल्दी।
ओबीसी के उपवर्गीकरण के मुद्दे की जांच के लिए <clears throat> संविधान का अनुच्छेद 340 के तहत गठित आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो अनुच्छेद 340 के तहत जो ओबीसी का उपवर्गीकरण का मुद्दे की जांच की गई, जी रोहिणी। सरकारिया कमेटी आपको याद है, केंद्र राज्य केंद्र राज्य संबंध, केंद्र राज्य संबंध क्लियर है। तो जी रोहिणी कमेटी ने ओबीसी के उपवर्गीकरण के मुद्दे की जांच के लिए कमेटी गठित की, तो उनका अध्यक्ष बने हैं। ठीक है, अक्टूबर 2017 में न्यायमूर्ति जी रोहिणी की अध्यक्षता में आयोग की स्थापना की गई थी, बिल्कुल याद रखना। सवाल नंबर 38, जल्दी। हाँ नितिन जी, वो आप आपसे पूछ लेगा रेलवे कि भैया ऐसा ऐसा सवाल पूछे कि ना पूछे। एक काम करो ना, सेटर बन जाओ आप, सेटर बन जाओ ताकि आप अपना भी कल्याण कर सको, बच्चों का भी कल्याण कर सको। ऐसा सवाल नहीं पूछेगा सर, मुझे पता है, पता है तो नौकरी ले लो ना सर, सेटर बन जाओ आप। सवाल नहीं बनेगा, 40 में से मुझे पता है 10 नंबर ना आएगा अगर दे दिया जाए सवाल तो। सर ऐसा सवाल नहीं पूछेगा। कितना कॉन्फिडेंस है बंदे को देखो। इसीलिए जाकर ऐसे ही बच्चे ओवर कॉन्फिडेंस के शिकार हो जाते हैं। किस संगठन ने समावेशन और शिक्षा सभी साधन सभी शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? तो ये यूनेस्को ने। किसने? यूनेस्को ने। किसने? यूनिसेफ क्यों करेगा भैया? यूनेस्को फुल फॉर्म देखो, United Nations Education, United Nation Education. यहां बात किसकी हो रही है? एजुकेशन की। क्यों यूनिसेफ के पीछे लगे हो? तो United Nations Educational Scientific and Cultural Organization की global education monitoring report team ने inclusion and education all means all पर अपनी रिपोर्ट 2020 रिपोर्ट लॉन्च किया। हंसी के हंस क्यों रहे हो? गलत मैंने क्या कहा सो बताओ। इतना ओवर कॉन्फिडेंस बच्चा को सर ऐसा सवाल नहीं पूछेगा। सोचो कॉन्फिडेंस कितने हाई है। शिक्षा पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 4 की दिशा में प्रगति और शिक्षा से संबंधित एक एजेंडा का मूल्यांकन करती है। ठीक है, सवाल नंबर 39, तो जो पूछेगा बता दो जरा बच्चे। एक साल का करंट याद रख लो, 1 ईयर का, लेकिन कुछ ऐसे जीके हैं वो करंट वो पुराने नहीं होते हैं। कुछ करंट ऐसे हैं जो पुराने नहीं होते, हमेशा याद रखना। जैसे ओबीसी पर बना गया था पहला मंडल आयोग, मंडल कमीशन, आज तक पुराना हुआ है क्या? आज तक मंडल आयोग पूछ रहा है, आज तक मंडल आयोग पूछ रहा है। कुछ करंट्स के क्वेश्चंस कभी पुराने नहीं होते, बिल्कुल याद रखना।
कभी पुराने नहीं होते हैं, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। तो माली किस देश के ntpc को 500 मेगावाट के सोलर पार्क के प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंसी अनुबंध में माली, कौन? माली, ठीक है। तो माली गणराज्य ने ntpc लिमिटेड को माली में 500 मेगावाट के सौर पार्क के विकास के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंसी अनुबंध से सम्मानित किया है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल नंबर 40, जल्दी, क्योंकि कुछ करंट्स ऐसे हैं बच्चे वो स्टैटिक जीके बन जाता है, वो स्टैटिक जीके बन जाता है, बिल्कुल याद रखना। इसी भ्रम में रहोगे, ये पूछेगा ये नहीं पूछेगा, तो पता चलेगा कि आपके घर वाले आपको नहीं पूछ रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपने यही करा ना, ये पूछेगा ये नहीं पूछेगा, छाटते रह गए। तो 233 वर्षों में मैरिलीबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? Claire Connor. और एक एशियाई की बात करें तो कुमार संगकारा बने थे, कुमार संगकारा, याद रखना, ठीक है। तो क्लेयर कॉनर क्या है बच्चे? इंग्लैंड की पूर्व महिला क्रिकेट कप्तान क्लेयर कॉनर, इंग्लैंड की पूर्व महिला क्रिकेट कप्तान क्लेयर कॉनर, जरा बताना जल्दी, इंग्लैंड की पूर्व महिला क्रिकेट कप्तान क्लेयर कॉनर 43 वर्षीय एक ऑलराउंडर 233 वर्षों में मैरीलिबोन क्रिकेट क्लब की महिला अध्यक्ष बनी। उनका कार्यकाल कब शुरू होगा? तो कार्यकाल अभी शुरू नहीं हुआ, बिल्कुल याद रखना। कब शुरू होगा? 1 अक्टूबर 2021 से, 1 अक्टूबर 2021 से शुरू होगा, ठीक है। 1 अक्टूबर 2021 से शुरू होगा, बिल्कुल याद रखना। और 30 सितंबर 2022 को समाप्त होगा, 30 सितंबर 2022 को समाप्त होगा। छत्तीस छियानवे अस्सी, छत्तीस छियानवे अस्सी, छत्तीस छियानवे अस्सी, क्या है ये? छत्तीस छियानवे अस्सी, बिल्कुल याद रखना। क्या है कोड? कैसा कोड? तो आपको याद है कैसा कोड है ये, कैसा कोड है? जहां पे आप, जहां पे आप टेस्ट देते हो, क्विज करते हो अनअकैडमी पे, जहां पे आप क्विज करते हो अनअकैडमी पे, आप क्विज करते हो अनअकैडमी पे, ठीक है। तो छत्तीस छियानवे अस्सी ये कोड है, इस कोड को यूज करना, गोल सेलेक्ट करना एसएससी एग्जाम, ठीक है। छत्तीस छियानवे अस्सी, छत्तीस छियानवे अस्सी। अभी एक क्विज होगा अनअकैडमी पे, क्विज होगा अनअकैडमी पे, उस क्या करेंगे, ये कोड डालेंगे छत्तीस three six nine six eight zero, इस कोड को डालने से आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो 5000 प्लस सवालों की सीरीज है अनअकैडमी पे शुरू किया गया था बच्चे, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी भी 70 दिन आपके पास है, अभी भी आपकी तैयारी हो सकती है। लास्ट में, लास्ट एक महीना केवल, और मैं सोच रहा हूं इसके साथ साथ मैं आपको वीक में 2 टेस्ट 40 प्रश्नों की सीरीज में लेकर आ रहा हूं अक्टूबर में, ताकि ये क्लास भी कर लो और 40 प्रश्नों की 2 टेस्ट आपको मिलते चले वीक में, यहां पे क्लास के रूप में बिल्कुल एक्सप्लेन करेंगे। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तब ज्वाइन कर सकते हैं रेफरल कोड बाबा टेन लगाकर, जिसमें से पूरी gs की तैयारी हमारी, इवन करंट अफेयर्स की भी, साथ ही साथ रीजनिंग भी पढ़ सकते हो यहां और मैथ भी, कहीं भागने की जरूरत नहीं है, कहीं भागने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा अगर आप चाहते हो सर मैं डिटेल में पढ़ना चाहता हूं तो आप हमारे फाउंडेशन कोर्स में ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी पे, जहां मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं। इसके बाद साइंस शुरू होगा, general science, ठीक है। बस रेफरल कोड क्या लगाएंगे, B A B A one zero Baba ten, ठीक है ना बच्चे। कैसे ज्वाइन करें, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना गूगल प्ले स्टोर में, उसे ओपन करना, फिर यहां मोबाइल नंबर डालना, 6 डिजिट ओटीपी पे क्लिक करना, क्लिक करने के बाद यहां पे अपना गोल सेलेक्ट करना, रेलवे एग्जाम, देख रहे हो यहां पे रेलवे एग्जाम, जैसे गोल सेलेक्ट करोगे फिर गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करने के बाद कितने मंथ का, तो 12 महीने कम से कम। क्यों? क्योंकि सर सीबीटी 1 क्लियर करने के बाद कम से कम 4 से 5 महीने आपको समय मिलेंगे। क्यों? क्योंकि 2 महीना तो एग्जाम चलेगा, 2-3 महीना लगेगा रिजल्ट करने में। तो अभी से ही सीबीटी 1 और 2 दोनों की तैयारी, साथ ही साथ ग्रुप डी भी भर रखा होगा, उसकी भी तैयारी करेंगे यहीं। तो 12 महीने का जो प्राइस है 5000 है, जैसे आप रेफरल कोड यूज करते हो बाबा टेन, ये घटकर हो जाता है 4500। आपके पास कुछ क्रेडिट पॉइंट होंगे, वो भी घटेगा 10%, यानी 4000 में आप लगभग एक साल तक पढ़ सकते हो gs, मैथ्स, रीजनिंग और साथ साथ टेस्ट भी दे सकते हो। कैसे पेमेंट करें, अगर आपके पास एटीएम कार्ड होगा तो वन टाइम पेमेंट, या क्रेडिट कार्ड होगा तो ईएमआई में कन्वर्ट करवा सकते हो। रेफरल कोड क्या यूज करेंगे, बाबा टेन। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। पहली बार स्टूडियो चैनल आए हैं, सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।